हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सब? तो I hope कि आप सब अच्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे। और मैं फिर से नए tips और नए हैक के साथ आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। तो चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, पहला tips मेरा ये है, यहाँ पे देखिए ये है आयरन को लेकर, ये प्रेस करने वाला आयरन है। जैसा कि हम आप लोग जानते हैं कि हम कपड़ा वगैरह पर प्रेस करते हैं और कोई प्रिंट वाला जो कपड़ा होता है ना, जैसे मैं रबड़ पेंट ये सब बोलते हैं वो, और उस वजह से जैसे कि हम प्रेस कर रहे हैं और कभी पेंट जो है ना छूट जाते हैं, छूट कर लग जाते हैं। ऐसे समय में हम इसे कैसे साफ करें, तो वो आप लोगों को ट्रिक हम बताएंगे। तो हम देखिए, हम प्रेस कर रहे थे तो लाल कपड़े पर ना, तो वो है जो मेरा कलर छूट कर और ये देखिए सट गया था कपड़ा में और इस तरीके से हो गया है। तो इसे हम कैसे हटाएं, तो इसे हटाने के लिए कलर को बहुत ही आसान तरीका है। तो यहाँ पे अगर आपके घर में कोई भी मेडिसिन वगैरह हो, जैसे कि पड़ा हुआ, तो ये मेरा पड़ा हुआ मेडिसिन है, तो इसे देखिए एक टैबलेट हम ले लेंगे इसमें से और, और थोड़ा सा प्रेस को गर्म कर लीजिए कलर को छुड़ाने के लिए, और गर्म करके और ये देखिए इस तरीके से धीरे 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 करते हुए, रफ करते हुए, और ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा ये कलर। ये देखिए, तो ये देख सकते हैं पूरा बढ़िया से निकल गया है। इसको फिर कैसा भी कपड़ा लेकर और इसे बढ़िया से पोंछ लीजिए। तो देखिए दोस्तों ये निकल गया है। तो है ना useful tips, तो बताइएगा कैसा लगा ये tips. तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे tips पर। तो अगला tips मेरा ये है दोस्तों, ये देखिए कलर का डब्बा को लेकर। तो ये ना बच्चों कलर लाते हैं कलर करने के लिए, और तो ये देखिए जैसा कि कलर इसमें से ख़त्म हो जाता है तो अक्सर हम लोग क्या करते हैं ना कि फेंक देते हैं। तो इसे फेंका ना कीजिए, यूज, यूज किया कीजिए, क्योंकि इससे ना बहुत ही एक बढ़िया सा रखने वाला सामान भी बन सकता है, जैसे कि योगनाइजर बोलते हैं जो। तो हम आप लोगों को आज ये बना कर दिखाते हैं, क्योंकि इसे फेंका ना करें। तो इसके लिए हम डबल टेप ले लेंगे और डबल टेप देखिए इस तरीके से डबल टेप, टेप को कट लगा लेंगे और इसके पीछे ये इस तरीके से चिपका। देखिए ये जो है कलरफुल डब्बा वाला जो है ऑर्गेनाइजर हम बनाकर रेडी कर लिए हैं और इसे देखिए कहीं पर भी लगा दीजिए इस प्रकार से। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे लगा दे रहे हैं दीवार में, और इसमें है ना बरस को हम ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैं रख कर दिखाती हूँ आप लोगों को। तो देखिए हमारे परिवार का जितना बरस है जो इसमें आ गया है। तो है ना useful tips, तो बताइएगा दोस्तों कि ये वाला tips कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों अगला tips मेरा है मिक्सी जार को लेकर। तो यहाँ पे देखिए मिक्सी जार जब होता है ना कि पुराना जब हमारा मिक्सी जार हो जाता है तो इसका जो पत्ती है ना, जो मसाला पीसते पीसते, मसाला पीसे या चटनी पीसे कुछ भी, तो इसका ब्लेड जो होता है ना, जो इसमें धार जो है खत्म होने लगता है। तो धार खत्म होने लगता है, तो इसके लिए हम क्या करें, तो इसके लिए आप लोगों के हम बहुत ही एक useful tips लेकर आए हैं। तो देखिए हमारे पास ये टूटी फूटी घर में जो मतलब कि चूड़ियाँ होती है, जैसे कि हम ये सब चूड़ियाँ पहनते हैं ना, इसका यूज हम बहुत ही जगहों पर ले सकते हैं। तो इसका यूज़ देखिए, इसका यूज़ हम यहाँ पे ले सकते हैं, ले मिक्सी जार का ये जो पत्ती है ना, इसको चूड़ी से ये देखिए इस तरीके से हम इसका पत्ती को कहते हैं लोग कि चूड़ी से कैंची, चाकू ये सब भी पजते हैं। तो मिक्सी जार को भी हम इस तरीके से पत्तियां को रगड़ के ये देखिए पजाएंगे। तो बताइएगा दोस्तों कि मेरा ये वाला useful tips कैसा लगा, तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो अगला टिप्स मेरा है, ये देखिए नेल कटर को लेकर दोस्तों। ये नेल कटर जब हम लोग नाखून काटते हैं ना तो ऐसा होता ना है कि मतलब कि भोथरा जाता है, इसका जो है धार जो है ना भोथरा जाता है कुछ दिन के बाद, पुराना जब होने लगता है तो, तो इसको हम कैसे तेज करें, और जैसे नाखून ना अच्छा नहीं कटाता है, उबड़ खाबड़ कटाने लगता है। तो ये दोस्तों इसका तेज करने का उपाय है, देखिए जब मेडिसिन का कोई भी पत्ता होता है घर में हमारे ऐसे पड़े रहते हैं, ये देखिए एक मेडिसिन है इसमें, एक मेडिसिन नहीं है, तो ऐसे पड़ा रहते हैं ना, तो ये भी आप लोग यूज में ले सकते हैं। तो इससे भी आप लोग जैसे ये नेल कटर जो है ना पजा सकते हैं, इसका जो धार है पजा सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से आप लोग ये इस तरीके से ऐसे करके, और इसका धार ना बहुत ही अच्छा पच जाएगा। तो बताइएगा दोस्तों कि ये मेरा टिप्स कैसा लगा, यूजफुल लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो अगला टिप्स मेरा ये है दोस्तों, ये देखिए अगरबत्ती को लेकर। तो हम अक्सर पूजा करने के लिए अगरबत्ती वगैरह मंगाते हैं तो सिर्फ पूजा ही करते हैं, और क्या आप लोगों को पता है कि इसका कितना बढ़िया सा एक ऑर्गेनाइजर होता है। तो चलिए आप लोगों को बताते हैं कि यहाँ पे हम अगरबत्ती ले लिए हैं। अगर अगरबत्ती को ना यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसका मसाला जो है हम अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए इसका जो है ना हम चूरन लेखा बना लिए हैं, जैसा बना लिए हैं। और इसको हम ले लेंगे एक डब्बा। तो ये हमारे बच्चे खेलते हैं तो खेलने वाला ये डब्बा है। तो इसमें ना सारा ये अगरबत्ती का जो पाउडर है इसमें हम डाल देंगे, ये देखिए। और ये डालकर इसको हम ऊपर से बंद कर देंगे एक प्लास्टिक से। तो यहाँ पे एक डब्बा में हम रख लिए हैं। और देखिए छोटा सा प्लास्टिक काट के, अगर आपके पास जैसा कि और कोई वो पेपर होता है, वेल पेपर, ये सब, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास नहीं था तो हम प्लास्टिक का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस तरीके से ना देखिए एक रबड़ हम ले लिए हैं और ये रबड़ हम लगा दिए, अच्छा से लगा लीजिए। और लगाने के बाद इसमें थोड़ा सा ये देखिए इस तरीके से होल बना लीजिए। तो ये बनकर तैयार है दोस्तों। और इसका जो स्टिक ये देखिए ये निकला है, इसे भी हम इस्तेमाल ही करेंगे, फेंकेंगे नहीं, क्योंकि कभी कदाल होता है ना कि जैसे कि हम दांतों में फंस जाता है कुछ खाने में, तो खोदने के लिए भी यूज किया जाता है इसे। तो इसका जो है ये पूरा धो कर निकाल देंगे और इसको हम यूज में लेंगे। तो चलिए दोस्तों ये मैं बना ली हूँ। तो इसको हम कहाँ रखेंगे, जैसे कि कपड़ा वगैरह हम रखते हैं अलमीरा में, तो वहाँ ये हम रख सकते हैं, क्योंकि अगरबत्ती में से इतनी सुंदर खुशबू आती है, आप लोग तो जानते हैं। और कपड़े बहुत दिनों तक रखे रखे जैसे कि बैड स्मेल आने लगता है, जैसे कि आप लोग को हम दिखाते हैं प्रूफ।
तो जैसा कि आप लोगों को बताएं कि कपड़े के पास रखना है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हम इस तरीके से कपड़ा को रखते हैं, बेड में रखते हैं। हमारे पास अलमीरा वगैरह नहीं है कपड़ा रखने के लिए। तो जैसे कि कपड़े में से ना बहुत दिनों तक रखने रखने से बैड स्मेल आने लगता है, कैसा भी जैसे तैसे स्मेल आने लगता है बंद बंद, तो वैसे जगह पे हम ये रख सकते हैं। इसमें से इसका जो खुशबू निकलता है अगरबत्ती वाला ना, बहुत ही खुशबूदार महकता है, तो हमारे कपड़ा में भी घुसेंगे सुगंध। तो देखिए इस तरीके से हम रख देंगे यहाँ पे और छोड़ देंगे ताकि इसमें से बैड स्मेल जो है ना हट जाए, निकल जाए। तो बताइएगा दोस्तों कि ये मेरा useful tips कैसा लगा।
तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो कैसा लगा, हैक वाला नए नए tips वाला वीडियो। तो हम सब महिलाओं को ही अपना बचत करना चाहिए, जैसा कि हम लोग बचत करेंगे तो हम लोग ही प्रॉफिट में रहेंगे। तो दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा।